वेलो दोस्तों गराब वी कख्षा 12 के चाहतर है नदर लेकर आचुके ना कमेश्टी का ना बिल्कुल ना रियल ऑब्जेक्टिव कोशन ठीक है यह का 12 के लिए आपका होने वाल है ठीक फर्स्ट टर्मिनल एक्जाम 24 का यह बिल्कुल ना रियल पेपर होने वाल है जिसको आपको एगंटा 30 मिट का तो सारे का एंसोर हम बताएंगे तो वीडियो में ना अंतीम तक ना आप लोग ना बने रहेगा चलिए बिना देरीक हुए वीडियो को अस्टार्ट करते हैं ठीक उससे पहले बाता देने अभी तक आप लोगों चैनल को सब्सक्राइब निकार चैन कोशन निमलीखित संक्रमर तत्वा के आयनों में कौन अनुचुम्बक यह है तो आपका राइट एंसोर क्या जगा जगा जाएगा ठीक है आपसन सी ना बिलकुल ना राइट एंसोर हो जाएगा चलिए आगे कोशन देखे तो निमलीखित में से किसे मुद्रा धातु कहा ज ऑफसन क्या हो जगा ना बिलकुल ना राइट एंसोर हो जाएगा चलिए आगे कोशन दिखते हैं आगे समणोय योगी के लिए हैसाबसे पहला मौतफूंद सिधान किस ने दिया था अस्टेचला ने दिया था पावलीग ने दिया था लेविस ने दिया था या वारणर नी वारनर कुछ अलग नाम था इनका ठीक है अपसन क्या हो जागा ना बी नमबर बिल्कुल राइट एंसर हो जाएगा पावली चलिए आगे निम लिखित में से कौन सा एक द्वीक लौण का उधारना है कौन द्वीक लौण का उधारना तो देखिए इसका क्या हो जागा ऑपस बिल्कुल राइट एंसर हो जाएगा चलिए आगे कोश्यान है इसका कि आक्सी कौन संख्या पूछ रहा है तो इसका एक्सी कौन संख्या क्या हो जागा ऑपसन ना सी बिल्कुल राइट एंसर हो जाएगा चलिए आगे निम लिखित में से कौन सा वाइनाइल हाइलाइड ह है तो यका है यह लड़ क्या हो जाएगा आपका राइट हजा तो इंजाइम कkachसे होते हैं तो थे आपका राइट हो जाएगा थ़िक आगए है इसका पूछ रहा कि एथिर है तो एथिर ना डबल आर का बॉंड होता है और ना ओ से यह होता है ऑक्सीजन से होता है तो कहां दिया देखिए तो ऐसा बॉंड आप्सन सी में दिया सी आपका ना बिल्कुल ना राइट एंसवर हो जाएगा अभी तक आप लोगों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर देए वीडियो को लाइक कर दिए अपने दोस्तों पास भी सेयर कर दिए ठीक है आगे कि वेंजिंग डाई उजिमेन को लाइट के जलियें वीलेन को गर्म करने में निमली खित में से कौन प्राप्त होता है ठीक है आप्सन ए बिल्कुल राइट एंसवर आपका हो जाएगा चलि आगे कोशन है जब फार्मिक अमलों को सांदर एस टू एस और फोर के साथ गर्म किया जाता है तो नि B아e c नाम क्या हो जागा नपरोपो नाई अमलों हो जाएगा ठीक है अफ्सन क्या हो जाएगा शीरिखित में से कौन सा टाीलें का अभीकरrick है क्या हो जाएगा अप्सन एक बिल्कुल राइट एंसवर आपका हो जाएगा पलाश स्वर हो जायेगा चले आगे निमलीख़ीत में से कार्बोहार्ड़ीट परकिति में प्राच्वूण मात्रा में पाया जाता है कौन पायता है स्पशन में स्पशन कार्पोष। आगे का कोश्चन है निमलीखित में से कौन सा है डाई सोकोराइड दूद में उपस्थीत रहता है तो कौन सोकोर, लैक्टोस, माल्टोस इन में से कोई न है तो लैक्टोस हो जाएगा ठीक है आप्सन B न बिल्कुल न राइटेंस वर हो जाएगा चलिए आगे बिटामिन A कर में खुलन सेल ड़े बितामिन और सिटीक अप्सन क्या हो जगा apart seen li автомट राइटेंस वर हो जाएगां निमलीखित में से किसे से जाएगा जाएगा राइटी किंसे कुछ चुछ है घैसे से कोई नहीं में जाएगा वेंजीन का ठीक है ऑप्षन क्या हो जाएगा ना बिल्कुल ना राइट एंसर हो जाएगा अब देखिए इसका पीएसी नाम पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा ना सेकेंडर ब्यूटेन कुल राइट हो जाएगा चले अमर्ब कोशन दिया अयल्कीलहल राइट का उप्योग नीमल में खीत मैं से किस के द्वैंक होता है तो एल्किंथ के ब्ल्कुल ना राइट एंसर हो जाएगा उडि आ कि अप्ष्टर हो जाएगा वागा फूंध जिंक और जल केशाथ कलूरोफम का औकन से प्राप्त होता है तो क्या होता थो एत्थीलीन प्राप्त होता है ठीक और अप्शन भी राइट-न्स वर हो जाएगा चलिए आगे कोश्चन है यहाँ पर नेमली खीज में से कौन सा ऐड़ो फर्म का परिक्षण नहीं देगा तो कौन नहीं देगा आफ्शन भी राइट इ निए चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए निम्लिखित में से कौन जल में घुलन सील है तो कौन है तो सी है स्टरी सी एलटी का अपसन भी राइट एंसवर हो जाएगा चलि आगे कोशें किस्टली तंतर में कूल कितनी संख्या होती है तो साथ होती है ठीक है आपसन क्या हो कि चलते हैं आगे कोशन के किसी धातू में सश्ट भुजिय सीमित पैकिंग संद्रच नहीं होती है तो पांच होती है चार होती है आट होती है तो अपका राइट एंसओ कि आजई उप्सन ए 5 होती है चलि आगे कोशें देख लेते हैं निम्लिखित में से कौन सा आज़ में है तो क्लोरोफॉरम प्लस ऐसी टॉन ठीक है ऑपसन क्या जाएका ना बिल्कुल ना आपका ना राइट अंस्वर हो जाएगा निमली खित में से कौन सा अधर परगम्य जिली से निकल पाते हैं कौन निकल पाते हैं तो विलियन के अंडू ठीक है आपसन क्या हो जाएगा ए नमबर ना बिल्कुल ना राइट एंसर हो जाएगा चले आगे यदि आठ ग्राम ग्लकोच को एक हजर ग्राम घुल में घुलाय अगले विडियो में